नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से अपने कार के key fob की बैटरी को आप घर पे खुद से रिप्लेस कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, घर पे खुद से रिप्लेस कर सकते हैं। बड़ी ही आसान प्रोसेस होती है। अगर आप सर्विस स्टेशन पे इसे चेंज करवाते हैं तो दो सौ रुपये के आसपास का खर्चा आता है, जबकि घर पे आप इसे तीस, चालीस या मैक्सिमम पचास रुपये के अंदर चेंज कर सकते हैं। करना क्या है, आपको किसी भी घड़ियों की दुकान या मोबाइल की दुकान पर जाना है और ये आर बीस बत्तीस तीन बोल्ट की बैटरी को परचेज़ करना है। अब देखिए, इसको ओपन करने के लिए एक टूल की ज़रूरत रहेगी, जिसके लिए मैंने स्टेपलर लिया है। स्टेपलर का जो पिन निकालने वाला भाग होता है, इससे आपका जो key fob है ये बड़ी आसानी से खुल जाता है। चलिए दोस्तों, मैं इसे एक बार ओपन कर देता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि अंदर से किस तरह से आपको बैटरी को रिप्लेस करना है। देखिए, यहाँ से मैंने इस बैटरी को निकाल दिया है और अब दूसरी बैटरी, जो नई वाली बैटरी है, उसको यहाँ पे हम डाल देंगे। प्लस वाला साइन ऊपर को करेंगे अपनी तरफ को और इस बैटरी को वापस यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। कुछ इस तरह से बैटरी को इसके अंदर प्लेस करना है और फिर उसके बाद इसके ढक्कन को चढ़ाना है। यहाँ पे एक गौर करने की ज़रूरत रहेगी कि जो प्लस का निशान बना है प्लास्टिक वाले पार्ट पे, उसको आपको सेल के ऊपर करना है, बैटरी के ऊपर करना है और इसे प्रेस कर देना है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे प्रेस करने के बाद इसके लॉक चढ़ जाएंगे और आपका जो key fob है ये यूज़ के लिए रेडी हो जाएगा। बड़े आराम से इसे प्रेस करना है, क्योंकि अगर आपका हल्का फुल्का तिरछा हो तो कहीं लॉक टूटे ना। देखिए, ये अब ये key fob बंद हो चुका है पूरी तरह से और वर्किंग के लिए रेडी है। मैं लगभग तीन साल तीन महीने के बाद इस बैटरी को चेंज कर रहा हूँ। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले सभी videos के लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।